भारत के पूर्व कप्तान महेंदर सिंग धूनी के नाम कई रिकॉर्ड्स दर्ज हैं लेकिन भारत बांगलादेश के वाम अप मैच के दौरान धूनी ने ऐसा कुछ किया जिसे देख सभी चौक गए ICC की तीनों ट्रोफी के बॉस और वर्ल्ड चेंपियन कप्तान होने के बावजूद धूनी मैच के दौरान साथी खिलाडियों को पानी पिलाते नजर आए धौनी ने बांगलादेश के खलाब बार्वे खिलाडी की भूमिका निभाई और ड्रिंक्स ब्रेक पर उन्होंने अपने साथी खिलाडियों को पानी और एनरजी ड्रिंक्स पिलाए टीम इंडिया की फिल्डिंग के दौरान MS धौनी जब मैदान पर उतरे तो उनके कंधे पर दो बैग लटके हुए थे जिसमें पानी और एनरजी ड्रिंक्स की बोतले थी इतने बड़े खिलाडी होने के बाद भी धौनी ने अपने से कई जूनियर खिलाडियों को पानी पिलाया धौनी का ये कदम दर्शाता है कि वो सच्ची खिलाडी है जो अपने रुतबे की नहीं बलकि टीम की परवाह करता है एक ऐसा खिलाडी जो हर रोल को निभाने के लिए तयार है दोनी की तरह ही आस्ट्रेलिया के खलाफ धर्म शाला टेस्ट के दोरान कप्तान विराट कोहली भी टीम इंडिया के बारवें खिलाडी की भूमिका में थे विराट भी पैवेलियन से पानी की बोतल लेकर मैदान पर आये थे और उन्होंने रहाने और अपनी टीम के साथियों के साथ मैच की रणीत पर चर्चा की थी